Hello friends, welcome to Upasana cooking. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये एकदम बाजार जैसे soft spongy Gujarati khaman dhokle की recipe. और आप देख सकते हैं कि ये ढोकले कितने ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं और ढोकला पर कितने ज़्यादा एयर पॉकेट्स हैं। ये तभी होता है जब सही माप और सही ट्रिक्स का यूज करके ढोकला बनाया गया हो। अब आप भी ऐसे ही सॉफ्ट स्पंजी जालीदार ढोकले घर पर आसानी से बना सकते हैं। तो पूरी रेसिपी को ध्यान से देखकर सारे स्टेप को फॉलो कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये dhokla recipe. सबसे पहले हम लेंगे एक बड़ा बर्तन और इसमें डालेंगे दो कप बेसन। ग्राम्स में ये 250 ग्राम बेसन है। एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं। दो बड़ी चम्मच पिसी हुई चीनी, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। इसमें हल्दी का यूज हमें थोड़ा कम ही करना है। अगर इसमें हल्दी ज़्यादा हो जाती है तो कई बार क्या होता है कि ढोकला के ऊपर रेड स्पॉट आ जाते हैं। दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे और इसमें एक छोटी चम्मच साइट्रिक एसिड डालेंगे। मैं आपको ये एकदम बाजार जैसा जालीदार khaman dhokla बनाना सिखा रही हूँ, तो वहाँ पर ये साइट्रिक एसिड का ही यूज होता है। अगर आपके पास ये साइट्रिक एसिड नहीं है तो आप यहाँ पर एक नींबू का रस भी डाल सकते हैं। इसे हम गर्म पानी में इस तरीके से घोलकर ही डालेंगे। गर्म पानी में घोलने से ये बहुत ही इजीली घुल जाते हैं। अब हम इसमें पानी डालकर इसका लम्स फ्री बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। ध्यान रहे कि पानी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है ताकि बैटर में बेसन की गांठें न बने। अब बारी आती है कि हमें इस बैटर को बनाने में कितना पानी डालना है। ये हमने दो कप बेसन लिया था तो हमें इस बैटर को बनाने में डेढ़ कप प्लस दो टेबल स्पून पानी डालना है। बेसन को घोलने के बाद अब हमें इस बैटर को पाँच मिनट तक अच्छे से फेंटना है। ढोकले के बैटर को अच्छे से फेंटने से होगा क्या कि इससे ये बैटर हल्का हो जाएगा और जिससे कि ये ढोकला बहुत ही बढ़िया स्पंजी बनेगा। तो ये स्टेप ज़रूर कीजिएगा। पाँच मिनट अच्छे से फेंटने के बाद ये देखिए हमारा बैटर कुछ इस तरीके से हल्का हो जाएगा और हमें ये बैटर इस तरीके का रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। अब आप इसको ढककर लगभग 10-15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखना। अगर आपको जल्दी ना हो तो आप इसे एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं, लेकिन अगर जल्दी है तो 15 मिनट तो ज़रूर ही रेस्ट दीजिएगा।
अब आप गैस पर रखें एक कढ़ाई। मैं आपको ये ढोकला कुकर में भी बनाना बताऊंगी कि कुकर में कैसे बनाते हैं। अब हम कढ़ाई में डालेंगे एक लीटर पानी। अब हम पानी में ये बर्तन रखने का स्टैंड रख देंगे। अगर आपके पास ये स्टैंड नहीं है तो आप यहाँ पर कोई छोटी कटोरी भी रख सकते हैं। बस हमें पानी के ऊपर ढोकला रखने के लिए इसकी थोड़ी हाइट बढ़ानी है। अब गैस को ऑन करेंगे और धीमी आंच पर इस पानी में उबाल आने देते हैं। अब कुकर में भी ढोकला को स्टीम करने के लिए हमने एक लीटर पानी डाल लिया है। अब इसकी भी थोड़ी हाइट बढ़ाने के लिए एक बर्तन रख देते हैं। अब गैस को ऑन करके ये कुकर के पानी में भी उबाल आने देते हैं। अब मैंने यहाँ पर ये ढोकला बनाने के लिए डब्बे का ढक्कन लिया है। आप अपने हिसाब से कोई भी बर्तन ले सकते हैं जो कि आपकी कढ़ाई में आसानी से आ जाए। अब हम इसे तेल या घी लगाकर अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब दूसरा कुकर में बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये एक बड़ा कटोरा लिया है। अब हम इसे भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब ये दोनों तैयारी हमने पहले से ही कर ली है। चलिए तो अब चलते हैं अपने ढोकले के बैटर की तरफ। अब ये ढोकले का बैटर भी थोड़ा फूल गया है, तो अब हम इसे दो तीन मिनट के लिए फिर से और फेंट लेंगे। नो जल्दबाजी, कुछ छोटी-छोटी ट्रिक्स हैं जिन्हें आप फॉलो करोगे तो आपका भी ढोकला एकदम स्पंजी बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच मीठा सोडा, जो कि सभी के घरों में अवेलेबल होता है। अब ये सोडा के ऊपर एक छोटी चम्मच पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधा मिनट तक आप इसे फटाफट से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और ये मीठा सोडा फ्रेश वाला यूज करें, अगर उसका पावर उड़ गया है तो ये ढोकले का बैटर अच्छे से नहीं फूलेगा। और हाँ, ये बेकिंग सोडा भी आपको तभी डालना है जब आपने कढ़ाई में पानी को अच्छे से गर्म कर लिया हो। ऐसी गलती बिल्कुल ना करें कि यहाँ पर आपने सोडा डाल दिया और वहाँ पर आपने कढ़ाई में गर्म करने के लिए पानी भी नहीं रखा। अब ये बैटर ढोकला बनाने के लिए तैयार है। अब इसे फटाफट से घी लगाकर रखे हुए बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आप सीधा पहुंचते हैं अपने स्टीमर की तरफ। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये कुकर के पानी में भी अच्छे से उबाल आ गया है। अब ये ढोकला कुकर में रख देते हैं। अब ये कुकर का ढक्कन लगाकर ढोकले को स्टीम करेंगे 20 मिनट तक। कुकर के ढक्कन पर हमें सीटी नहीं लगानी है। गैस के हाई फ्लेम पर 20 मिनट के लिए स्टीम होने देते हैं। अब बाकी का बचा हुआ बैटर ये दूसरे घी लगे हुए बर्तन में फटाफट से ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
बैटर डालने के बाद अब हम इसे थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि बैटर सारी तरफ एकदम एक जैसा फैल जाए। अब चलते हैं अपने दूसरे स्टीमर यानी कि अपनी कढ़ाई की तरफ। अब आप ये गरम-गरम स्टीमर में इसे भी रखकर फटाफट से कवर कर दीजिएगा। गैस के फ्लेम को तेज कर देंगे और इन्हें भी 20 मिनट के लिए स्टीम होने देते हैं। अब 20 मिनट तक आप इन्हें बिल्कुल भूल जाएं, बीच में बिल्कुल भी चेक मत कीजिएगा। कुछ छोटी-छोटी ट्रिक्स हैं जिन्हें आप फॉलो करोगे तो बहुत ही बढ़िया ढोकला बनेगा। 20 मिनट के बाद चलिए देखते हैं कि ढोकला अच्छे से पका है या नहीं। चेक कर लेते हैं। तो कढ़ाई का ढक्कन हटा लेते हैं और ये देखिए फ्रेंड्स, क्या कमाल का जालीदार ढोकला लग रहा है। पूरी तरह से थाली में ढोकला फूल चुका है। अब हम dhokle को चाकू से चेक कर लेते हैं कि ढोकला अंदर तक अच्छे से पका है या नहीं। और ये देखिए फ्रेंड्स, नाइफ हमारा एकदम साफ निकला, तो ये अच्छे से पक चुका है। अगर इसमें थोड़ी बहुत कसर बाकी रह गई हो तो आप इसे चार पाँच मिनट के लिए और स्टीम कर लीजिएगा। अब इसे कढ़ाई से निकाल लेते हैं। अब ये दूसरा ढोकला भी कुकर में अच्छे से स्टीम होकर तैयार है। अब इसे भी निकाल लेते हैं। अब dhokle को 15-20 मिनट तक ठंडा होने देते हैं और जब तक ये ढोकला ठंडा होता है तब तक हम इसके ऊपर डालने के लिए नींबू और चीनी का खट्टा मीठा तड़का बनाकर तैयार कर लेते हैं। तड़का बनाने के लिए एक पैन में दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गरम कर लेते हैं। तेल गरम हो गया है। अब तेल में एक छोटी चम्मच राई डालेंगे। राई को थोड़ा चटकने देते हैं। राई के चटकते ही हम इसमें ये लंबाई में कटी हुई छः सात हरी मिर्च डालेंगे और साथ ही हम इसमें ये छः सात करी पत्ता डालेंगे। अब इन्हें एक मिनट के लिए हल्का सा भून लेते हैं। अब इसमें ये दो कप पानी डालेंगे। हमने दो कप बेसन से ढोकला बनाया है तो हम इसमें दो कप ही पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद तीन बड़ी चम्मच चीनी ऐड करेंगे, बहुत थोड़ा सा नमक। अब इन्हें हम तीन चार मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेते हैं। तीन चार मिनट उबालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक नींबू का रस। मिक्स करेंगे अच्छे से। अब गैस को बंद करेंगे। अब हमें इस तड़के को थोड़ा सा ठंडा करना है। थोड़ा ठंडा करने के बाद ही हमें इस तड़के को dhokle पर डालना है। पंद्रह बीस मिनट के बाद अब ये ढोकला भी थोड़ा ठंडा हो गया है, तो अब हम dhokle को कट करेंगे। पंद्रह बीस मिनट के बाद ही हमें dhokle को कट करना है। पहले इसके चारों ओर चाकू को घुमा लेते हैं जिससे कि ये आसानी से निकल जाए। अब इस तरीके से हल्का सा टैप करके dhokle को निकाल लेते हैं। चलिए तो अब dhokle को कर लेते हैं कट। अब मैं आपको ये ढोकला कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये ढोकला कितना जालीदार ispanji बना है। अभी हमने इस पर तड़का भी नहीं डाला है, तब भी आप देख रहे हैं इसका स्पंज।
कि इस पर कितने ज़्यादा एयर पॉकेट्स हैं। ये तभी होता है जब सही माप और सही ट्रिक्स का यूज़ करके ढोकला बनाया गया हो। अब इसे अपने मनपसंद पीसेस में कट कर लेते हैं। मैंने ढोकला को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब इन पर तड़का डालने के लिए इन्हें हम एक प्लेट में रख लेते हैं। प्लेट में निकालने के बाद अब जो हमने तड़का बनाकर रखा था ढोकले पर ऐड करेंगे। अभी ये तड़का हल्का ठंडा हो चुका है। सारे ढोकले पर अच्छी तरह से तड़का डालेंगे। आप ढोकले पर ये जितना ज़्यादा तड़के का पानी डालेंगे आपके ढोकले उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बनेंगे। तड़का डालने के बाद अब हम ढोकले पर थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल लेते हैं। अब ये सॉफ्ट स्पंजी ढोकले सर्व करने के लिए तैयार हैं। अगर आप भी इसी तरीके से ये ढोकले बनाएंगे तो आपके भी ढोकले इसी तरीके से सॉफ्ट और स्पंजी जालीदार बनकर तैयार होंगे। अगर आज की ये dhokla recipe आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
अगर आपको हमारी ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि चैनल पर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।